नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। आज है तीन जनवरी और दिन के दो बज के बारह मिनट और लाइव मार्केट ओपन है। तो एक तरफ तो निफ्टी में तेजी देखने को मिल रही है, दूसरी तरफ एक इंडस टावर के अंदर थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिल रही है। गिरावट भी समझेंगे पहले, मगर उससे पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं, आज इंडस टावर के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं जो हमारा एसआईपी होता है कि हम किसी भी शेयर के ऊपर कॉल देते हैं, उससे पहले हम आपको ओवरव्यू देते हैं मोटा मोटा कि आपको एक्सप्लेन हो जाए कि किस शेयर के अंदर हम लोग सेल और बाय करने जा रहे हैं, किस शेयर के अंदर हम लोग इन्वेस्ट करने जा रहे हैं, वो अच्छी चीज़ आपको समझ आनी चाहिए। हमारी एसआईपी इस तरह की चलती है। तो इंडस टावर के बारे में बात करते हैं तो बेसिकली इंडस टावर और भारतीय इंफ्रा का मर्जर हो चुका था। तो बेसिकली मर्जर के बाद से इसमें तेजी देखने को मिली, तेजी के बाद से इसमें गिरावट हुई और कल आज, आज ये सुबह से गिरावट के साथ ट्रेड कर रहा है। अभी समझाऊंगा क्यों गिरावट हो रही है। तो सबसे पहले चलते हैं इसके वेबसाइट में आगे कंपनी के। तो बेसिकली कंपनी का काम क्या है, इंडस टावर, टावर के नाम से ही आपको समझ आ गया होगा कि जिस तरह की स्मार्ट पोल जो आप बन रही है उनका काम कंपनी करती है। और जो भी जो भी टेलीकॉम सेक्टर के लिए जो टावर बनते हैं उन सारे सेक्टर, उन सब चीज़ों के लिए ये सॉल्यूशन प्रोवाइड करते हैं। इको फ्रेंडली टावर बनाने की पूरी कोशिश करते हैं ये लोग, देख सकते हैं आप इनका, यानी कि मोटा मोटा इनका काम क्या है, टावर, टावर मैन्युफैक्चर का टावर का सॉल्यूशन देना है। क्योंकि देखिए किसी भी कम्युनिकेशन करने के लिए उसके बीच में कम्युनिकेशन के गैप को फिल करने के लिए तो टावर्स की बहुत बेसिकली नीड पड़ती है। तो ये कंपनी क्या करती है, टावर का मैन्युफैक्चर करती है। तो इनके देखिए जो इनके अभी तक यानी कि इंडस टावर और Bharti infra limited, formerly Bharti infra limited, तो बेसिकली इनका जो मर्जर होने के बाद Indus tower formerly Bharti infra limited, Infratel limited, तो बेसिकली इनके जो पार्टनर है यानी कि जो इनका क्लाइंट है वो देखिए एम टी एन एल भी है, बी एस एन एल भी है, जियो भी है, वोडाफोन आइडिया भी है और एयरटेल भी है। यानी टेलीकॉम की सारी कंपनी इनके क्या है, इनके क्लाइंट है। तो बेसिकली इनका काम तो रुकेगा नहीं, चाहे सेक्टर में कोई भी रहे, कोई भी आए या जाए, कोई से कोई मतलब नहीं है। कंपनियों को ग्रोथ करना होगा, अपने टावर की रिक्वायरमेंट पूरी करनी होगी, तो ये कंपनियां अपने आप को इंडस टावर को आप काम ही देगी। और भारतीय इंफ्रा इंडस टावर एक ही मर्जर हो चुका, तो अब कंपनी में पोटेंशियल आप ग्रोथ देखने को देख, देखने को मिलेगी। अगर इस समय इस टाइम भी आप इसमें पोर्टफोलियो के साथ अपने पोर्टफोलियो में ऐड करते हैं इंडस टावर को, डेफिनेटली इसमें और भी अप बाइंग देखने को मिलेगी आपको। तो आपका मोटा मोटा समझ आ चुका है कि कंपनी क्या करती है, कंपनी बेसिकली कंपनी का सॉल्यूशन क्या है, कंपनी ऑफरिंग क्या करती है, वो आपको मैंने बता दिया। कंपनी का वर्किंग क्या है वो आपको एक्सप्लेन आ गया। अगर अभी तक वीडियो को आपने लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए, और प्लीज़ वीडियो को पूरा जरूर देखिए कि वीडियो के सब चीज़ें वीडियो के अंत में ही होती हैं, क्योंकि वीडियो का जो आपको आने वाले दस से पंद्रह दिन का टारगेट देने वाला हूँ तो वो भी समझिएगा आप। देखिए टावर का सॉल्यूशन दे रहे हैं, ठीक है ना, वाईफाई का सॉल्यूशन दे रहे हैं, कनेक्टिविटी का सॉल्यूशन दे रहे हैं, तो बेसिकली सॉल्यूशन प्रोवाइड कर रहा है हमारा कम्युनिकेशन का, ठीक है ना।
टावर ऑपरे, ऑपरेशन सेंटर भी बना के देते हैं लोग। तो बेसिकली ये चीज़ों क्या है, एनर्जी के सॉल्यूशन के टावर भी देते हैं लोग। तो बेसिकली इन चीज़ों को सब चीज़ें क्लियर आउट हो गया आपको। तो आप समझते हैं इसके अंदर चल क्या रहा है आज के दिन में, क्या सही समय सब बाय करना है वो भी समझते हैं। तो, तो देखिए मैंने गूगल पे ओपन कर लिया ये, तो आज ये जीरो पॉइंट सिक्सटी परसेंट की गिरावट के साथ ट्रेड कर रहा है, ये दो सौ सैंतालीस में नब्बे पैसे, नब्बे पैसे की ट्रेड कर रहा है अभी करंट में ये। तो ये ओपन होता, होता है आज दो सौ अड़तालीस रुपये, हाई मारता है ये दो सौ उनचास पचास पैसे का, लो मारा दो सौ छियालीस रुपये पचास पैसे का। फिफ्टी टू हाई है तीन सौ बत्तीस रुपये अस्सी पैसे का, फिफ्टी टू लो है एक सौ चौरानवे दस पैसे का। देखिए अभी बात करते करते ही जीरो पॉइंट बीस परसेंट की तेजी इसके अंदर आ चुकी है अभी बात करते करते, क्योंकि मूवमेंट जो बन रहा है इसके अंदर जब भी मैंने इसको पिक करा है तो फॉर्मली कब से ये कंपनी है, ठीक है। आप देखिए पाँच दिन के अंदर अभी तक इन्होंने हमारे को zero point forty three percent return दिया पॉजिटिव में, वन मंथ के अंदर अभी तक माइनस में रिटर्न दिया, सिक्स मंथ के अंदर अभी तक इन्होंने प्लस में पॉजिटिव में रिटर्न दिया पाँच परसेंट। ईयर टू डेट के अंदर अभी तक इसने कोई डेटा फॉर्मेट नहीं हो रहा क्योंकि मर्जर के बाद से इसमें फॉर्मेशन नहीं दिख रही है अभी, ठीक है। दो हज़ार छह से फाउंडेड थी कंपनी। अब चलते हैं इसके अंदर और क्या है। देखिए मैं nse की साइड पे आ चुका हूँ, तो nse के अंदर अभी तक इसमें एक बजे तक इसके अंदर 53% डिलीवरी उठा ली गई है। वो देखिए 53% डिलीवरी उठा ली गई है एक बजे तक, तीन जनवरी 2022 एक बजे तक इसमें कितनी परसेंट डिलीवरी उठा ली, तेईस तिरपन पॉइंट बारह परसेंट इसमें डिलीवरी उठा ली गई है। अब थोड़ा सा फाइनेंशियली देख लेता हूँ मोटा मोटा ओवरव्यू। तो इंडस टावर आपको nse Bse दोनों में मिल जाएगा। इसका मार्केट कैप है सड़सठ हज़ार एक सौ बहत्तर करोड़ रुपए का। स्टॉक पी चल रहा बारह पॉइंट सिक्स और स्टॉक आर ओ सी चल रहा है nineteen point four four percent. Book value इसकी सिक्सटी नाइन पॉइंट एट है। R O C return of equity इसकी है चौबीस पॉइंट सिक्स परसेंट। फेस वैल्यू इसकी दस रुपये के डिविडेंड कंपनी ने दिया है अभी तक eight point zero eight percent की ग्रोथ के साथ। तो कंपनी क्या कर रहा है, कंपनी का डिविडेंड अभी तक अच्छा दिया कंपनी ने, क्वार्टर क्वार्टर रिजल्ट अच्छा कर डिविडेंड मेंटेन रखा कंपनी ने पे आउट ऑफ एक सौ चार पॉइंट चौवन परसेंट की ग्रोथ के साथ। अब देखिए इसके अंदर जो था, इनके तीन थे पहले कंपटीशन में, इंडस टावर, भारती इंफ्रा एक ही हो गए, ठीक है ना। अब देखिए इसके अंदर इनकी सितंबर क्वार्टर की थोड़ी सी बात कर लेता है, तो इनकी सेल ये लाख में है, यानी दस लाख के, यानी अड़सठ लाख की सेल है टोटल, वैसे छः छः करोड़ सतासी लाख ऐसा कुछ है। तो हम लोग बस काउंटिंग के उस पर चलेंगे हम लोग, तो फिगर आउट करेंगे, बस फिगर्स पर बात करेंगे। तो सिक्स छः हज़ार आठ सौ छिहत्तर लाख की इनकी सेल थी, इनको ऑपरेशन प्रॉफिट आया था तीन हज़ार छः सौ बीस, नेट प्रॉफिट आया था इनको पंद्रह सौ अट्ठावन का, और ई पी एस इनका फाइव पॉइंट सेवेंटी एट। तो जून क्वार्टर में इनकी सेल थी छः हज़ार सात सौ सत्तानवे लाख की और इनका प्रॉफिट आया था चौदह सौ पंद्रह का, ईपीएस इनका फाइव पॉइंट ट्वेंटी फाइव। और ईयर ईयर वाइज देखेंगे तो ईयर ईयर वाइज देखिए ये इस, इस फ़र्क इसलिए दिख रहा है क्योंकि मार्च के बाद से भारतीय इंफ्रा इसमें मर्जर हुआ था, उसके बाद से इनकी सेल में डबल इजाफा देखने को मिला क्योंकि कंपनी एक हो गई दोनों। तो इससे पहले देखिए सिंगल पॉइंट पे चल रहा था, देखिए मार्च के बाद से ही। तो देखिए सितंबर में इनकी सेल तो इनके दो गुना पाँच गुना फाइव टाइम्स बढ़ चुकी है, आप सेल देख सकते हैं। सितंबर 2020 के अंदर इनकी सेल थी सत्रह सौ छियासठ और इनका ईपीएस था तीन तीन पॉइंट छियानवे और नेट प्रॉफिट था इनका सात सौ तैंतीस। तो देखिए सब चीज़ में डबल टेबल देखने को मिल रहा है आपको। तो ओवर भी देखेंगे तो आप जून क्वार्टर से कंपैरिजन करेंगे तो ये ईयर तो अप है, अप था, बाकी जून क्वार्टर से कंपैरिजन करेंगे तो अभी थोड़ा बहुत अप था, यानी दस परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली आपको क्वार्टर क्वार्टर वाइज। ये ईयर तो सिक्स टाइम अप देखने को मिल रहा है आपको सेल में भी, प्रॉफिट में भी, ईपीएस में भी। तो आप ये समझने वाली बात है कि इंडस टावर के अंदर अभी और भी मूवमेंट बाकी है, वो समझते क्या है। तो देखिए मोरल ऑफ द स्टोरी है कि इसका जो क्वार्टर टू का रिजल्ट था वो काफ़ी अच्छा आया था, इसकी सेल्स में ग्रोथ देखने को मिली, इसके ईपीएस में ग्रोथ देखने को मिली है। तो बेसिकली हम जो इन्वेस्टर होता है, रिटेल इन्वेस्टर, हमारे लिए जो बेनिफिट्स लिए होता है वो होता है ईपीएस। तो अर्निंग पर शेयर वो मेंटेन होता है हमारे लिए, तो वो जरूरी होता है। अब चलते हैं इसके अंदर क्या है वो पॉजिटिव साइन। तो देखिए मैं tickertap के साइड पर आ चुका हूँ। tickertap के साइड पे टेलीकॉम सेक्टर की कंपनी तो एक्सप्लेन हो चुका है आपको। तो इसका देखिए तीस परसेंट एनालिसिस हम इसमें बाय करने के लिए बोल रहे हैं। बाकी ईयर ईयर में देखें तो कंपनी अच्छे खासे रेवेन्यू प्रॉफिट के साथ ग्रोथ कर रही है। ईयर ईयर वाई कंपनी ने लास्ट ईयर जो इनने ग्रोथ दिखाई है सतहत्तर परसेंट की और प्रॉफिट में चौदह परसेंट की ग्रोथ, वो काफ़ी अच्छी देखने को मिली आपको। देखिए 2020 में इनकी ग्रोथ थी एट पॉइंट फिफ्टी नाइन, सेल थी तो वो रेवेन्यू बढ़ के हुआ इनका पंद्रह पॉइंट बाईस, काफ़ी अच्छा इजाफा देखने को मिला है। अब चलते हैं इसके डेली चार्ट पे। देखिए मैं इसका डेली चार्ट ओपन कर लिया तो डेली चार्ट के अंदर क्या दिख रहा है मूवमेंट वो देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो आज मूवमेंट बन रहा है, कल के दिन जो इसमें कैंडल बना था, यानी कि लास्ट इकतीस दिसंबर जिसमें कैंडल जो बुलिश कैंडल जो बना था, उस कैंडल के डाउन नहीं जा रहा शेयर आज। आज देखिए डाउन नहीं गिर रहा शेयर बिल्कुल भी। तो हमें क्या करना है, इसी कैंडल का स्टॉप लॉस लेके चलिए, 242 का स्टॉप लॉस लेके चलिए, स्टॉप लॉस लेके चलना आपको टू फोर्टी, दो सौ इकतालीस रुपये का स्टॉप लॉस लेके चलिए यहाँ से आप। तो यहाँ से जो मेरा पहला टारगेट है, यहाँ से जो मेरा पहला टारगेट आएगा वो आएगा दो सौ पचपन रुपये का, वो आपके थोड़ी देर में एक्सप्लेन करूंगा। दो सौ साठ, दो सौ पैंसठ तक के टारगेट दूंगा मैं आपको, दो सौ चौंसठ तक के। तीसरा टारगेट मेरा दो सौ चौंसठ का रहेगा। वो क्यों बता रहा हूँ मैं आपको, देखिए सबसे पहले हमें स्टॉप लॉस रखना है क्योंकि जो कैंडल बनी हुई है यहाँ पे बुलिश कैंडल है, इसको, इसको डाउनफॉल नहीं कर पा रहा आज के दिन में, इसके नीचे नहीं क्लोज कर रहा, ना इसके नीचे जा रहा शेयर। तो यहाँ पे ट्रेंड चेंज हुआ है। तो देखिए आरएसआई भी अभी हमारा डेली चार्ट पे, यानी कि डेली चार्ट पे हमारा आरएसआई 49 के अबव चल रहा है, नहीं 39 के अबव चल रहा है सॉरी। तो आपको क्या करना है, दो सौ इकतालीस के स्टॉप लॉस अभी भी इसे बाय करिए, फ्रेश बाइंग इसमें कर सकते हैं आप। तो यहाँ से जो पहला टारगेट रहेगा जो कि ये कैंडल है, ये कैंडल है दो सौ छप्पन रुपये की। तो हमारा पहला टारगेट है दो सौ पचपन का। वो क्यों बता रहा हूँ, अभी थोड़ी देर में बताऊंगा आपको। देखिए एमएससीडी पे कोई इंडिकेशन नहीं दिख रहा हमारे को, आरएसआई पे थोड़ा सा पॉजिटिव साइन दिख रहा है। बाकी मुझे लगता है जो यहाँ से गिरावट है, इसकी गिरावट का ट्रेंड खत्म हो चुका है, क्योंकि इसने यहाँ को क्लोज नहीं कर रहा और आज इस लेवल पे नीचे नहीं जा रहा। जीरो पॉइंट कुछ परसेंट की गिरावट के साथ ट्रेड कर रहा है शेयर। अब अब ट्रेंडिंग की तरफ आ रहा है धीरे धीरे। तो यहाँ से हमारे को क्या करना है, तो जो ये कैंडल बन रही है आज यहाँ के दिन में, आज जो ये हैमर कैंडल बनाने की कोशिश में है, तो ये हैमर कैंडल बनेगी। अगर ये आज डोजी बनाता तो डोजी भी तेजी को इंडिकेशन देती है। तो आज अगर ये ढाई सौ के यानी 248 के ऊपर क्लोज करता है तो ये दो डोजी फर्मेंट हो गई डेली चार्ट पे, तो कल के दिन इसमें और तेजी देखने को मिलेगी आपको। तो आपको दो सौ चालीस के स्टॉप लॉस से बाय करिए। पहला टारगेट 255 का, दूसरा टारगेट 260 का, तीसरा टारगेट 264 का। वो क्यों बता रहा हूँ, जो ये कैंडल है आपको देखिए 281 की है, क्योंकि यहाँ से ना गिरावट के बाद से कोई भी बुलिश कैंडल नहीं दिख रही थी। तो जब इस एरिया को कवर करेगा तो शेयर इस टेरिटरी में आएगा, तो इस नेकलेस को पूरा कवर करके तो आप ट्रेंडिंग की तरफ आएगा। दिखाता हूँ क्यों। चलते हैं इसका जो है ना डेली चार्ट पे, ये 10 से 15 दिन का टारगेट था, तो डेली चार्ट हमें जरूर देखना होता है उसके अंदर भी। तो डेली चार्ट पे आपको समझाता हूँ क्यों। देखिए ये डेली चार्ट पे क्या इंडिकेशन आ रहा है। ये डेली चार्ट पे इससे पहले भी ड्रैगन फ्लाई कैंडल बनी, उससे पहले भी ड्रैगन फ्लाई कैंडल बनी लास्ट वीक, आज भी अब भी ये ड्रैगन फ्लाई कैंडल बना रहा है। यानी तेजी को इंडिकेशन दे रहा है हर वीक, तेजी को इंडिकेशन दे रहा है हर वीक। ड्रैगन फ्लाई डोजी बन रही है हर वीक, तो बहुत अच्छी ही तेजी से ड्रैगन फ्लाई कैंडलें बन रही हैं। लास्ट टू वीक से ड्रैगन फ्लाई कैंडल बनी है, इस वीक भी ड्रैगन फ्लाई कैंडल बनती है। ड्रैगन फ्लाई नहीं, मुझे लगता है इस वीक भी ये इन्वर्टेड हैमर कैंडल बनेगी, तो डेफिनेटली इसमें और अप बाइंग देखने को मिलेगी। देखिए इस ड्रैगन फ्लाई के नीचे क्लोज नहीं हुआ शेयर, इस ड्रैगन फ्लाई के नीचे क्लोज नहीं हुआ शेयर, 238 के नीचे नहीं गया है, 238 के नीचे बहुत ही अच्छा सा सपोर्ट लेकर चला, ड्रैगन फ्लाई कैंडल बनाई लास्ट टू वीक से। तो ड्रैगन फ्लाई डोजी बनने के इंडिकेशन ये तो तेजी को इंडिकेट करती है वो कैंडल। तो हमें क्या करना है, वीकली चार्ट को इंडिकेशन करके यहाँ से जो इसका गिरावट का ट्रेंड था वो खत्म हो चुका है। तो आप दो सौ चालीस के स्टॉप लॉस से बाय करिए। तो डेली चार्ट पे इंडिकेशन दिख रहा है, तो मुझे लगता है यहाँ से इसमें तेजी देखने को मिलेगी। 10 से 15 दिन में जो टारगेट दूँ डेफिनेटली हिट होंगे। तो पहला टारगेट यहाँ से आएगा मेरा 255 का, दूसरा टारगेट 260 का, तीसरा टारगेट दो सौ चौंसठ रुपये का। इन तीन टारगेट का बाय करिए, पैसे साल होल्ड रखिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.